बने रहिए हमारे साथ हरियाणा पंचायत चुनाव की हर नई अपडेट के लिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और इसको वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हर किसी को नई खबर हरियाणा पंचायत चुनाव की मिलती रहे। हरियाणा पंचायत चुनाव में देरी की वजह से आम लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। जी हाँ, बहुत मुश्किलें बढ़ गई हैं क्योंकि बहुत सारी डॉक्यूमेंट्स बनवाने पड़ते थे जो गांव में ही बन जाते थे सरपंच के पास, पर अब इनके लिए उन्हें ऑफिसर्स के पास जाना पड़ेगा। प्रशासकों के हवाले पंचायतें और 107 नई ग्राम पंचायतें गठित हुई है और अब वार्डबंदी का कार्य भी शुरू हो जाएगा और फिर इसके बाद पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव होंगे। पंचायतों में बीडीपीओ, पंचायत समितियों में एसडीएम और जिला परिषदों में सीओ काम को देखेंगे। प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं के प्रतिनिधियों का कार्यकाल पूरा हो गया है। इसके चुनाव पिछली बार की तरह इस बार भी देरी से होने की संभावना है और ये चुनाव 24 फरवरी से पहले सब कुछ इसका कंप्लीट हो जाना चाहिए था, चुनाव का सब काम, रिजल्ट भी आ जाना चाहिए था और नई सरकार बन जानी चाहिए थी, पर ये नहीं बन पाई है और इस वजह से 24 फरवरी से ही पंचायत का जो सर, सरपंचों का जो अधिकार था वो उनसे लेकर ऑफिसर्स को उनका अधिकार दे दिया गया है और इस संबंध में क्षेत्र के बीडीपीओ ने चार्ज ले लिया है 24 तारीख से, यानी अब सरपंचों के सभी काम बीडीपीओ के पास आ गए हैं। ऐसे में ग्रामीणों को अब उन सभी कार्यों के लिए बीडीपीओ के पास जाना होगा जो वे सरपंच के पास करवा लिया करते थे। इसके अलावा विकास कार्यों की प्लानिंग से लेकर पैसे जारी करने तक का अधिकार भी बीडीओ के बीडीपीओ के पास आ गया है। वहीं प्रदेश में 107 नई पंचायत भी गठित हो गई हैं और इसकी अधिसूचना जारी हो गई है। जी हाँ, प्रदेश में 107 नई पंचायतों का गठन हो गया है और इसकी अधिसूचना भी जारी हो गई है। अब इसकी वार्डबंदी होगी। ऐसे में विभागीय अधिकारी भी यह मान चुके हैं कि ग्राम पंचायत के चुनाव अभी नहीं होने वाले हैं, इसलिए ही सरकार ने 15 दिन पहले पंचायतों में बीडीपीओ, पंचायत समितियों में एसडीएम और जिला परिषदों में सीओ के प्रशासक नियुक्त करने के आदेश जारी किए थे। पंचायती राज विभाग के निदेशक आरसी बिढान ने बताया कि चुनाव के बाद जब तक नए प्रतिनिधि चुनकर नहीं आते तब तक इन संस्थाओं के सभी कार्य प्रशासक ही देखेंगे। और इसके अलावा जो जल्द चुनाव करवाने की जो याचिका थी उसके ऊपर सुनवाई होनी, हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है और इसमें चुनाव तक सरपंचों को कार्यकारी रखने की सरपंच एसोसिएशन की याचिका हाई कोर्ट में खारिज हो चुकी है। उन्होंने कहा था कि जो प्रधानमंत्री से लेकर नीचे तक हर लेवल तक अधिकार उन्हीं के पास रहते हैं जब तक नया कोई कैंडिडेट चुनकर नहीं आ जाता उसी पद पर पर इनकी याचिका को हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अब एसोसिएशन जल्द ही चुनाव करने के लिए हाई कोर्ट में डबल बेंच में याचिका दायर कर चुका है।
और एसोसिएशन के प्रदेशाध्यक्ष सोमेश का कहना है कि गुरुवार को हाईकोर्ट में सुनवाई है। उन्होंने बताया कि पिछली बार छह माह देरी से चुनाव हुए हैं, पर सभी प्रकार के प्रमाण पत्र आदि पर मुहर लगाने का अधिकार सरपंचों को दिया गया था। इस बार ऐसा नहीं है और इस बार सारे के सारे अधिकार सरपंचों से लेकर अधिकारियों को दे दिए गए हैं। और एक और नई खबर पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई, देखिए एक नई खबर है, तस्दीक नंबरदार करेंगे और काम बीडीपीओ करेंगे। अब जो भी कार्य हैं वो कौन कौन करेंगे, देखिए जन्म, मृत्यु व रिहायशी प्रमाण पत्र कैसे बनेंगे, इसमें संबंधित ग्राम पंचायत के बीडीपीओ बनाएंगे। इसके लिए गांव के नंबरदार से तस्दीक करवानी होगी और साथ ही शपथ पत्र देना होगा। जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र कैसे बनाए जाएंगे, यह नंबरदार की तस्दीक से बनेंगे, वेरीफाई बीडीपीओ ही करेंगे। बुढ़ापा पेंशन कैसे बनेगी, नंबरदार तस्दीक करेंगे और बीडीपीओ आगे की कार्रवाई करेंगे। आवेदन बीडीपीओ के पास ही करना होगा। गांव के विकास कार्य कैसे होंगे, इससे संबंधित भी सूचना है कि विकास संबंधित संबंधी आवेदन कहां से दे सकेंगे। गांव की गली की मरम्मत से लेकर सभी विकास कार्यों की पावर बीडीपीओ के पास आ गई है, इसलिए उन्हें ही लिखित में एप्लीकेशन देनी होगी। जी हाँ, सबसे ज्यादा अधिकार जो है वो बीडीपीओ के पास आ गए हैं। पंचायती जमीन के ठेके की प्रक्रिया भी अब किसके पास रहेगी, देखिए पंचायत से संबंधित सभी कार्य बीडीपीओ के हवाले हैं, यह प्रक्रिया भी वही पूरी करवाएंगे। अब जो पंचायत से संबंधित जो भी कार्य है उसमें सब कार्य लगभग लगभग हर कार्य बीडीपीओ के पास आ गया है और वो नंबरदार और बीडीपीओ दोनों के पास ही जाना पड़ेगा आवेदन के लिए लोगों को, और वही इनका कार्य करेंगे। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि सबसे ज़्यादा पंचायतें कहाँ बनी हैं, जो नई पंचायतें गठित हुई हैं इनमें से सबसे ज़्यादा पंचायतें 18 पंचायतें यमुनानगर में बढ़ी हैं और करनाल में 12, कुरुक्षेत्र में 11, नूह में 8, भिवानी, पंच, पंचकुला, रेवाड़ी में सात सात, रोहतक, सोनीपत, गुड़गांव और महेंद्रगढ़ में चार चार पंचायतों का गठन हुआ है। फरीदाबाद, अंबाला, सिरसा, पानीपत, फतेहाबाद में तीन तीन, पलवल में दो और चरखी दादरी, हिसार, कैथल, जींद में एक एक नई ग्राम पंचायतें बनाई गई हैं। ये थी आज की नई अपडेट। और सरपंच चुनाव से जुड़ी हुई कोई भी नई अपडेट अगर आप चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि कोई भी नई सूचना जैसे ही आती है तभी हम आपको इन सूचनाओं से अवगत करवा देते हैं। और आप हमारी वीडियो को इतना लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब किया आपने चैनल, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।